Everyone, welcome to Plant Academy. So इस वीडियो में हम लोग lucent ऑब्जेक्टिव जो सीरीज़ कंटिन्यू कर रहे थे उसी को आगे कंटिन्यू करेंगे और इस चैप्टर में हम लोग धार्मिक आंदोलन के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो के में जो उससे रिलेटेड क्वेश्चन है उसको देखेंगे, क्योंकि क्वेश्चंस की संख्या ज़्यादा है इसीलिए टू पार्ट्स में देखेंगे हम लोग। तो चलते हैं हम लोग अपने क्वेश्चंस की तरफ। त्रिपिटक धर्म ग्रंथ है, त्रिपिटक किसका धर्म ग्रंथ है? तो बौद्धों का। ऑप्शन बी। बुद्ध ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर महापरिनिर्वाण यानी मृत्यु प्राप्त किया था? कुशीनगर, कपिलवस्तु में, पावा में या कुंडग्राम में? तो कुशीनगर में। Option A is right. किस शासक ने बौद्ध के लिए विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? ठीक है, तो धर्मपाल। धर्मपाल ने विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय का नाम सुना होगा, उसकी स्थापना की थी धर्मपाल ने। किसके द्वारा तृतीय बौद्ध संगति का संरक्षण प्रदान किया गया था? तो अशोक के द्वारा। ठीक है, ऑप्शन बी। बौद्ध ग्रंथ पिटकों की रचना निम्नलिखित में से किस भाषा में की गई थी? तो पाली भाषा में। पाली भाषा में पिटकों की रचना की गई थी जो कि बौद्ध ग्रंथ से रिलेटेड है। किस शासक के शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन हुआ था? तो बौद्ध धर्म का गमन किसके शासनकाल में हुआ था? तो समुद्रगुप्त के शासनकाल में। ठीक है, ऑप्शन ए is right. Sanchi क्यों विख्यात है? तो सांची सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है, इसलिए सांची विख्यात है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, महावीर का जन्म किस क्षत्रिय गोत्र में हुआ था? जांत्रिक गोत्र में। ऑप्शन बी। महावीर की माता कौन थी? महावीर की माता का नाम था त्रिशला। Option C. Gautam Buddha द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किए जाने वाला अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन था? तो वो था सुबद। ठीक है, सुबद ही था जिसको अंतिम शिक्षा मिली थी गौतम बुद्ध से। प्राचीनतम विश्वविद्यालय कौन सा है इनमें से? गांधार, कन्नौज, नालंदा या वैशाली? तो नालंदा जो है वो सबसे प्राचीनतम विश्वविद्यालय है। किस भाषा का ज़्यादा प्रयोग बौद्धवाद के प्रचार के लिए किया गया? तो पाली भाषा का। ठीक है, इसी में बौद्ध ग्रंथ भी लिखा गया। महावीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? श्रवणबेलगोला, लुम्बिनी, कुल गुमले या पावापुरी? तो महावीर की बात कर रहे हैं। बौद्ध की मृत्यु कहाँ हुई थी? बौद्ध की मृत्यु हुई थी कुशीनगर में और महावीर की पावापुरी में। ऑप्शन डी। बोधिसत्व पद्मपाणि का चित्र सर्वाधिक प्रसिद्ध है और प्राय चित्रित चित्रकारी है, जो कहाँ है? अजंता में स्थित है। ऑप्शन ए is right. ठीक है, मठ, मंदिर और स्तूप किस धर्म से संबंधित है? तो ये बौद्ध धर्म से संबंधित है, मठ, मंदिर और स्तूप। बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म दोनों के उपदेश किसके शासनकाल में दिए गए थे? तो इन दोनों के उपदेश बिंबिसार के शासनकाल में दिए गए थे। ठीक है, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था। बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? जो जिन्होंने बौद्ध धर्म ग्रहण ग्रहण किया था वो पहली महिला थी महाप्रजापति गौतमी, ऑप्शन सी। बोधगया कहाँ स्थित है? तो बोधगया बिहार में स्थित है, option C C is right. जातक किसका ग्रंथ है? जातक जो है वो बौद्ध का ग्रंथ है, ठीक है, option C is right. So next question, Jain परंपरा के अनुसार जैन धर्म में कुल कितने तीर्थंकर हुए? टोटल 24। और महावीर कितने नंबर पे हैं? महावीर है 24 नंबर पे। सिद्धार्थ बुद्ध को ज्ञान प्राप्ति कहाँ हुई थी? वाराणसी, सारनाथ, कुशीनगर या गया? तो गया में गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन कहलाता है धर्म चक्र परिवर्तन, ठीक है। प्रथम प्रवचन क्या कहलाता है बौद्ध बुद्ध का? तो धर्म चक्र परिवर्तन। बौद्ध धर्म ने समाज के निम्न वर्गों पर महत्वपूर्ण प्रभाव डाला। व्यापारी और पुजारी, साहूकार और गुलाम, योद्धा और व्यवसायी, महिला और शूद्र। तो महिला और शूद्र पे जो है सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ा बौद्ध धर्म का, क्योंकि जब उत्तर वैदिक काल था तो हम लोगों ने देखा था कि उसमें जो भी रीति रिवाज होते थे उसमें महिला और शूद्र को शामिल नहीं किया जाता था, इसीलिए बौद्ध धर्म के टाइम में इन पे काफ़ी प्रभाव पड़ा। बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक है घोड़ा, ठीक है। बुद्ध के गृह त्याग का क्या प्रतीक है? घोड़ा। सर्वप्रथम शून्यवाद या शून्यता का सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाला बौद्ध दार्शनिक का नाम है, कौन है? नागार्जुन, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन, महावीर का मूल नाम क्या था? सिद्धार्थ, गौतम, वर्धमान या इनमें से कोई नहीं? तो वर्धमान। किसका मूल नाम? महावीर का मूल नाम क्या था? वर्धमान, ऑप्शन सी। किसे एशिया की रोशनी, द लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है? महात्मा गांधी को, गौतम बुद्ध को, मोहित सोंगे तुंग को या अकबर को? तो गौतम बुद्ध को क्या कहा जाता है? एशिया की रोशनी या फिर the light of Asia. Dilwara के जैन मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? तो चालुक्यों और सोलंकियों ने, ठीक है। किस, कौन से मंदिरों का? दिलवाड़ा में जैन मंदिरों का निर्माण चालुक्यों और सोलंकियों ने करवाया था। नागार्जुन कौन थे? ग्रीक राजा, वैष्णव संत, जैन मठवासी या बौद्ध दार्शनिक? तो नागार्जुन जो है वो बौद्ध दार्शनिक थे, option D is right. Jain परंपरा के अनुसार महावीर कौन से तीर्थंकर थे? तो महावीर 24वें तीर्थंकर थे, ठीक है। धर्म जैन, जैन धर्म का आधारभूत बिंदु है कर्म, निष्ठा, अहिंसा या विराग। तो जैन धर्म का आधारभूत बिंदु क्या है? अहिंसा, ऑप्शन सी इज राइट. जियो और जीने दो किसने कहा? महावीर स्वामी, गौतम बुद्ध, महात्मा गांधी या विनोबा भावे? तो ये महावीर स्वामी ने कहा था क्या, जियो और जीने दो।
तीर्थंकरों के क्रम में अंतिम कौन थे? ऋषभदेव, पार्श्वनाथ, मनुस्रुवत या महावीर? तो महावीर थे सबसे अंतिम तीर्थंकर, चौबीसवें, ठीक है। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? जिन, रत्न, कैवल्य या निर्माण? कैवल्य, ठीक है। जिन जब पूर्ण ज्ञान की प्राप्ति होती है तो उस शब्द को कैवल्य बोला जाता है, शब्द प्रयोग किया जाता है। महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? कुंडग्राम, पाटलिपुत्र, मगध में या वैशाली में? तो कुंडग्राम में हुआ था। किसका जन्म? महावीर का। गौतम बुद्ध का लुम्बिनी में हुआ था। कनिष्क के शासनकाल व चतुर्थ बौद्ध संगति सभा किस नगर में आयोजित की गई थी? तो कुंडलवन, कश्मीर, ठीक है। कितना, कौन से बौद्ध संगति की बात हो रहा है? चतुर्थ यानी चौथी बौद्ध संगति किसके शासनकाल में हुई थी? कनिष्क के शासनकाल में। और कहाँ हुई थी? कुंडलवन, कश्मीर में। कनिष्क के शासनकाल में चतुर्थ बौद्ध संगति सभा किस नगर में आयोजित हुई थी? कुंडलवन, कश्मीर में। तृतीय बौद्ध संगति कहाँ हुई थी? वत्स, पाटलिपुत्र, कौशाम्बी या कश्मीर? तो तृतीय बौद्ध संगति पाटलिपुत्र में हुई थी। किसके शासनकाल में? अशोक के शासनकाल में, ठीक है। अशोक के शासनकाल में बौद्ध संगति किस नगर में आयोजित हुई थी? अभी ऊपर सेम क्वेश्चन था, पाटलिपुत्र में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सी बात बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म में समान नहीं है? समान है ये नहीं पूछ रहा है, समान नहीं है पूछ रहा है। अहिंसा, वेदों के प्रति उदासीनता, आत्मदमन या रीति रिवाजों के अस्वीकृति। तो आत्मदमन, ऑप्शन सी। निम्नलिखित, जस्ट एक सेकेंड, निम्नलिखित में से किस नगर में प्रथम बौद्ध संगति या सभा आयोजित की गई थी? नालंदा, गया, राजगृह या बोध गया? तो पहली जो बौद्ध संगति हुई थी वो राजगृह में हुई थी। किसके शासनकाल में? तो अजातशत्रु के शासनकाल में। और अजातशत्रु किस वंश के थे? तो हर्यक वंश के थे, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सबसे पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कहलाता है? बारह अंग, बारह उपांग, चौदह पूर्व या चौदह उपपूर्व? तो चौदह पूर्व जो है वो सबसे पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कहलाता है। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? उपाली, आनंद, स्थूलभद्र या मखली गोसाल? तो मखली गोसाल जो है वो आजीवक संप्रदाय के क्या थे? संस्थापक थे। भागवत संप्रदाय में विकास में किसका योगदान अत्यधिक था? पार्थिन, हिंद यूनानी, कुषाण या गुप्त? तो हिंद यूनानियों का भागवत संप्रदाय के विकास में सबसे ज्यादा अधिक योगदान था। भगवान महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? जमाली, यशुदी, विपिन या प्रभास? तो जो जमाली थे, जो उनके दामाद थे, ठीक है, वही थे उनके प्रथम शिष्य। तो ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, त्रिरत्न सिद्धांत, सम्यक धारणा, सम्यक चरित्र और सम्यक ज्ञान जिस धर्म की महिमा है वह है बौद्ध धर्म, ईसाई धर्म, जैन धर्म या इनमें से कोई नहीं? तो वह जैन धर्म। जैन धर्म के त्रिरत्न सिद्धांत है क्या क्या? सम्यक धारणा, सम्यक चित्र, सम्यक ज्ञान।
निम्नलिखित कथनों का विचार करें एवं चैत्य व विहार में क्या अंतर था? तो विहार पूजा स्थल होता है जबकि चैत्य बौद्ध भिक्षुओं का निवास स्थान होता है। चैत्य क्या है? पूजा स्थल होता है जबकि विहार निवास स्थान है। दोनों में विशेषता कोई अंतर नहीं है। विहार एवं चैत्य दोनों ही निवास स्थान के रूप में प्रयोग हो सकते हैं। तो ऑप्शन बी इज़ राइट. ठीक है, चैत्य जो होता है वो पूजा स्थल होता है और विहार जो होता है वो निवास स्थान होता है। यानी जो बौद्ध भिक्षु होते थे वो विहार में रहते थे और चैत्य जो होते हैं बौद्ध ग्रंथ से रिलेटेड वो पूजा स्थल कहलाता है। निम्नलिखित में से कौन सा स्थल पार्श्वनाथ से संबंध होने के कारण जैन क्षेत्र माना जाता है? चंपा, पावा, समेत शिखर या उज्जैन? तो समेत शिखर, ऑप्शन सी। बुद्ध की मृत्यु के बाद प्रथम बौद्ध संगति की अध्यक्षता किसने की? महाकश्यप, धर्मसेन, अजातशत्रु या नागसेन? तो अजातशत्रु ने की थी और इन्हीं के शासनकाल में पहली बौद्ध संगति हुई थी। ठीक है, कहाँ पे? कहाँ पे? तो राजगृह में। ठीक है, निम्नलिखित में से बुद्ध के जीवन काल में ही संघ प्रमुख होना चाहता था देवदत्त, महाकश्यप, उपाली या आनंद? तो देवदत्त, ऑप्शन ए। हेलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख संदर्भित है संस्करण तथा वासुदेव से, संस्कृतन तथा प्रदुमन से, संकरण प्रदुमन तथा वासुदेव से, केवल वसुदेव से। तो केवल वसुदेव से संदर्भित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बौद्ध धर्म के विषय में कौन से कथन सही है? उसने वर्ण एवं जाति का अस्वीकार नहीं किया, उसने ब्राह्मण वर्ग की सर्वोच्च सामाजिक कोटि को चुनौती दी, उनसे कुछ एक शिल्पों का हीन या निम्न माना जाता है। तो एक दो तीन तीनों ही कथन जो है वो बौद्ध धर्म से रिलेटेड जो है वो सही है। उसने धर्म या वर्ण जाति को स्वीकार नहीं किया, ब्राह्मण वर्ग की सर्वोच्च समाज कोटि को चुनौती दी और उसने कुछ एक शिल्पों को हीन या निम्न माना। वसुदेव की पूजा सर्वप्रथम किसने प्रारंभ की थी? सात्वतों ने, वैदिक आर्यों ने, तमिलों ने या अभीरों ने? सात्वतों ने, ऑप्शन ए इज़ राइट. निम्नलिखित चार स्थानों में कोई बौद्ध संगतियों का सही कालक्रम नीचे दिए गए कूट से ज्ञात करें। वैशाली, राजगृह, कुंडलवन या पाटलिपुत्र। तो पहली जो बौद्ध संगति हुई थी राजगृह में अजातशत्रु के शासनकाल में, दूसरी जो हुई थी वैशाली में, ठीक है, तीसरी जो हुई वो पाटलिपुत्र में अशोक के शासनकाल में और चौथी कुंडलवन में कनिष्क के शासनकाल में। तो option D is right, two one four three. Gautam Buddha ने अपनी मृत्यु के उपरांत बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए किसे नामित किया था? आनंद, महाकश्यप, उपाली या किसी को नहीं? तो किसी को भी नहीं किया गया था। स्यादवाद सिद्धांत है लोकायत धर्म का, शैव धर्म का, जैन धर्म का या वैष्णव धर्म का? तो जैन धर्म का। गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था 563 ईस्वी पूर्व, 558 ईस्वी पूर्व, 561 ईस्वी पूर्व या 544 ईस्वी पूर्व। तो 563 ईस्वी पूर्व में गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। बौद्ध शिक्षा का केंद्र था विक्रमशिला, वाराणसी, गिरनार या उज्जैन। तो विक्रमशिला था बौद्ध शिक्षा का केंद्र। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप कहाँ स्थित है? सारनाथ, सांची, गया और अजंता है। सांची में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है। निम्न में से किस ग्रंथ में सर्वप्रथम देवकी के पुत्र कृष्ण का वर्णन किया गया है? महाभारत, छांदोग्य उपनिषद, अष्टाध्यायी या भागवत पुराण? तो छांदोग्य उपनिषद में कृष्ण का वर्णन किया गया है।
जैन समुदाय में प्रथम विभाजन के श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? स्थूलभद्र। स्थूलभद्र श्वेतांबर से बिलोंग करते थे, ठीक है। भारत में सबसे प्राचीन विहार है नालंदा, उदंतपुरी, विक्रमशिला या भाजा? तो नालंदा, ठीक है, नालंदा सबसे प्राचीन विहार है भारत में, ठीक है। ये आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन था। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो ये सेशन। तो वीडियो को लाइक शेयर बिल्कुल करें, एक थम्स अप भी देते जाएं और चैनल को सब्सक्राइब करें। बाकी के जो रेस्ट ऑफ द क्वेश्चन है वो हम लोग कल प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.